हेलो दोस्तों good morning to all of you और स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल Rohini classes में। तो सुबह हो चुकी है और अब बारी आती है शिक्षा जगत से जुड़ी हुई खबरों को पढ़ने की। तो देखिए, आज मुख्य खबरें क्या क्या हैं। अब बासठ नहीं, पैंसठ की उम्र में रिटायर होंगे शिक्षक। लोक सेवा आयोग में आईएएस को अध्यक्ष बनाने पर खुशी और आईएएसई में चलेगी बीएड की कक्षाएँ। और भी अन्य महत्वपूर्ण खबरें हैं तो बने रहिए मेरे साथ। चलिए बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, आईएएस को अध्यक्ष बनाने से खुशी। लोक सेवा आयोग में प्रशासनिक अफसर की तैनाती किए जाने से आयोग के अफसर और कर्मचारी भी खुश हैं। आयोग अधिकारी कर्मचारी संघ के अध्यक्ष दिनेश पांडे जी का कहना है कि वरिष्ठ आईएएस अफसर डॉक्टर प्रभात कुमार के अध्यक्ष बना बनने के बाद आयोग में नया प्रभात होगा। उन्हें विश्वास है कि अपनी प्रतिष्ठा के लिए संघर्ष कर रहा आयोग नए अध्यक्ष के नेतृत्व में एक सशक्त और वास्तविक प्रतियोगी प्रिय आयोग के रूप में अपनी प्रतिष्ठा प्राप्त करने में अवश्य सफल होगा। दिनेश जी का कहना है कि रमेश चंद्रा के बाद अध्यक्ष पद पर वरिष्ठतम आईएएस अफसर की तैनाती की गई है। उन्होंने आयोग के अफसर और कर्मचारियों की तरफ से नए अध्यक्ष का स्वागत करते हुए कहा कि अफसर और कर्मचारी उनका हर स्तर पर सहयोग करने के लिए तैयार हैं। आयोग की भर्तियों में भ्रष्टाचार की शिकायतों की जांच कर रही सीबीआई टीम शनिवार को भी आयोग के दफ्तर में जो है वो जमी रही। तो देखिए, पीसीएस परीक्षा में मिले अतिरिक्त मौका। प्रतियोगी छात्रों की शनिवार को कारपेंट्री चौराहे पर बैठक हुई। इसमें उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के व्याप्त भ्रष्टाचार, पीसीएस के पाठ्यक्रम बदलाव से प्रभावित प्रतियोगी छात्रों ने पीसीएस की परीक्षा में अतिरिक्त मौका दिए जाने की मांग की है। बैठक में यह हुआ कि यदि जल्द कोई निर्णय नहीं हुआ तो प्रतियोगी छात्रों का प्रतिनिधिमंडल जल्द लखनऊ में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी से मुलाकात करेगी। अगली खबर शिक्षकों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि शिक्षकों की सेवानिवृत्त आयु अब होगी पैंसठ साल, जो कि पहले बासठ साल हुआ करती थी। तो देखिए, सूबे के विश्वविद्यालयों के शिक्षकों की सेवानिवृत्ति आयु अब पैंसठ वर्ष होगी। अभी तक शिक्षक बासठ वर्ष में रिटायर होते थे, तो उच्च शिक्षा विभाग की ओर से इस आशय का प्रस्ताव बनाकर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को भेज दिया गया है। तो बहुत ही जल्द खुशखबरी मिलने वाली है सभी को, यदि योगी आदित्यनाथ जी की उस पर मुहर लग जाती है तो पैंसठ वर्ष तक जो है शिक्षक अपना जो है सेवा दे सकेंगे। तो उन सबको कॉन्ग्रेचुलेशन। अगली खबर ये है कि आईएएसई में चलेगी बीएड की कक्षाएँ। तो बीएड के दाखिला पाने के इच्छुक छात्र छात्राओं के लिए खुशखबरी है। राज्य शैक्षिक अनुसंधान परिषद से संबद्ध उच्च अध्ययन शिक्षा संस्थान आईएएसई में बीएड कक्षाएँ शुरू करने की तैयारी है। प्रयागराज के संस्थान को सीपीआई के रूप में जाना जाता है और प्रदेश सरकार की ओर से एलटी का कोर्स बंद किए जाने के बाद सीपीआई का नाम बदलकर इसे आई ए एस ई कर दिया गया है। आई ए एस ई में बीएड कोर्स शुरू किए जाने के लिए वैसे तो लंबे समय से प्रयास चल रहे थे, लेकिन इसमें तेजी तब आई जब एन सी टी ई ने 2015 में उसे 50 सीटों में प्रवेश देने की अनुमति दी। तो आई ए एस ई ने पहले बीएड कक्षाएं चलाने के लिए कानपुर विश्वविद्यालय से संबद्धता मांगी थी। वहां के कुलपति ने संस्थान की प्राचार्य नीना श्रीवास्तव से संस्थान से जुड़े शिक्षकों की सूची मांगी थी। इसकी जांच के बाद कुलपति प्रोफेसर जैवी वैशंपायन ने संस्थान में अधिकारी नहीं शिक्षकों को जोड़ने के लिए कहा। इसी बीच प्रयागराज के राज्य विश्वविद्यालय से संबद्धता लेने के भी प्रयास हुए, लेकिन पूर्व कुलपति ने इसमें रुचि नहीं दिखाई। आई ए एस ई में की प्राचार्य नीना श्रीवास्तव ने बताया कि अब राज्य विश्वविद्यालय में कुलपति बदलने से फिर संबद्धता पाने की उम्मीद जगी है। उम्मीद है कि इस बार सफलता मिलेगी और 50 बीएड प्रशिक्षित निकलेंगे। तो देखिए, ये एक बड़ी खबर निकल के आ रही है कि इलाहाबाद विश्वविद्यालय छात्र परिषद का होगा गठन। छियानवे साल पुराना छात्र संघ अब जो है इतिहास हुआ, मतलब छात्र संघ का नाम बदलकर अब हुआ छात्र परिषद। तो इलाहाबाद विश्वविद्यालय के छियानवे साल पुराने छात्र संघ के इतिहास का शनिवार को अंतिम अध्याय लिख दिया गया। विश्वविद्यालय और संगठक कॉलेजों में छात्र संघ खत्म कर दिया गया और अब छात्र संघ की जगह छात्र परिषद का गठन होगा। यह अहम फैसला शनिवार को इलाहाबाद विश्वविद्यालय के विधि संकाय में हुई कार्य परिषद की बैठक में किया गया। बैठक के दौरान छात्र संघ भवन पर विरोध में प्रदर्शन हुआ, जिस पर पुलिस को लाठीचार्ज चलानी पड़ी। छात्र संघ अध्यक्ष उदय प्रकाश यादव और महामंत्री शिवम सिंह को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया गया। कुलपति प्रोफेसर रतन लाल हांगलू को जो है अध्यक्षता में हुई कार्य परिषद की बैठक में यह तय हुआ कि मौजूदा सत्र 2019-20 से ही इस निर्णय को लागू किया जाएगा। विश्वविद्यालय और संगठक कॉलेजों में इस बार छात्र संघ की जगह छात्र परिषद का चुनाव होगा। तो देखिए, बैठक के दौरान चप्पे चप्पे पर रही सुरक्षा। तो कार्य परिषद की बैठक के दौरान जो है यह आशंका के मद्देनज़र कि चप्पे चप्पे पर सुरक्षा पुख्ता नज़र करवाई गई कि छात्र जो है जो विरोध ना करें। तो 15 अगस्त से पहले छात्र परिषद के गठन की तैयारी। इलाहाबाद विश्वविद्यालय और संगठक कॉलेजों में 15 अगस्त से पहले छात्र परिषद का गठन करने की तैयारी है। सूबे के मुताबिक इलाहाबाद विश्वविद्यालय प्रशासन चाहता है कि छात्र परिषद का गठन जल्द से जल्द कर दिया जाए, ताकि छात्र परिषद जो को लेकर चल रहे विरोध को दबाया जा सके और नया सत्र का संचालन में ज़्यादा बाधा ना आए। तो ये थी आज की प्रमुख खबरें और कैसा लगा मेरा ये वीडियो ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you very much.